पालक और सरसों उबली हुई, मेथी के पत्ते खुश्क, ठोड़ी सी काली मिर्च और हेंग, क्रश्च की हुई सब्स मिर्च थोड़ा सा नमक जिंजर गार्लिक पेस्ट, क्रश्च की हुई चिली, थोड़ी सी हॉट चिली ये वो पानी है जो साग में से निकाला है तेल थोड़ा सा प्यास लाल मेरिश कूटी हुई और थोड़ा सा वाइट फ्लावर पैन में थोड़ा सा तेल लेते हैं तक्रीबन तीन टेबल स्पून के बराबर एक छोटी प्यास को बारीक काट के तेल में डालने और थोड़ी देर भून ले प्यास का रंग सुनहरा होने तक भूने चमच चलाते रहें वरना प्यास एक तरफ से जल जाएगी अब इसमें बारीक कटी हुई हरी मिर्च शामिल कर दें थोड़ी देर भूने अब इसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट शामिल कर दें अब इसमें चिली पेस्ट मेने डाल दी थोड़ी देर भूने अब इसमें लाल मिर्च कूटी हुई शामिल कर दें और थोड़ी देर भूने साथ साथ चमच चलाते जाएं ताके लगने ना पाएं अब इसमें सरसो और पालक की जो मैंने इसको प्रोसेसर में प्रोसेस किया था वो मैंने शामिल कर दिया और साथ साथ चमच चलाते जाएं नमक एक टेबल स्पून अब आप चमच बराबर चलाते जाएं अब इसमें मैंने मेथी के पत्ते सूखे हुए शामिल कर दिये अबालने के बाद जो पानी निकाला था वो मैंने इसमें अब शामिल कर दिया है और इसमें बराबर चमच चलाते जाएं हलकी आँच पर पकाएं साग वाले पानी में दो चमच आटे के डाल दें और उसको अच्छी तरह से मिला दें यह जो बैटर अभी बनाया था आटे का वो साग में शामिल करें और चमच बराबर चलाते चले जाएं अच्छी तरह मिक्स करें अब काली मिर्च और थोड़ी सी हींग डाल दें अब इसमें साबत लाल मिर्च तकरीबन चार पांच डाल दें एक छोटा सा टुकड़ा मक्खन का डालने जाएके के लिए सरसो कसाग तयार है इसको मकई की रोटी ताजा लसी और सलात के साथ पेश कीजिए मैंने इसको रिवाईती अंदाज में आपके सामने पेश किया है रिवाईती खानों को रिवाईती अंदाज में ही पेश करना चाहिए तब ही उनका लुद्फ आता है यकीन आपको मेरी रेसिपी पसंद आई होगी लाइक और सबस्क्राइब करना ना भूलिए थैंक यू फर वाचेंग